पूछ रहा हूं, मतलब ऑब्जेक्ट क्या होता है, क्योंकि जब आप ग्रामर में पढ़ने बैठोगे तो सबसे बेसिक चीज आपको सिखाया जाता है कि बेटा एक होता है हमारे पास सब्जेक्ट और एक हमारे पास होता है ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट क्या क्या हो सकता है, एनीवन ऑब्जेक्ट क्या क्या हो सकता है? तो सर ऑब्जेक्ट में मैंने कहा जो पहला आपका ऑब्जेक्ट होता है सर वो आपका क्या होता है, रिसीवर ऑफ द एक्शन होता है। जो पहला आपका ऑब्जेक्ट होता है सर आपका क्या होता है, रिसीवर ऑफ द एक्शन। अब जब मैं बोलता हूँ sir receiver of the action, तो जो आपका रिसीवर ऑफ द एक्शन होता है सर वो आपका बेसिकली क्या होता है, that is basically your direct object. वो सर आपका बेसिकली डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है, जो रिसीवर ऑफ द एक्शन। और जो दूसरा हमारे पास होता है सर वो क्या होता है कि मान लीजिए आपके सेंटेंस में कोई प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन के बाद अगर आपके पास कोई भी नाउन आ जाए या आपके पास कोई भी प्रोनाउन आ जाए, इसके बाद अगर आपके पास कोई भी नाउन आ जाए या आपके पास कोई भी प्रोनाउन आ जाए, तो ये जो नाउन और प्रोनाउन है सर किसका काम करना शुरू कर देता है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट का काम करना शुरू कर देता है। हाँ, एक बार, एक बार वो जितने तुम्हारे दोस्त है ना जो भी सो रहे हैं क्योंकि क्लासेस चल नहीं रही, उनको थोड़ा जगाओ कि भाई जाग जा, पढ़ ले, है ना, रील्स काम नहीं आएंगे और ना नींद काम आएगा, है ना, मेहनत करनी पड़ती है, you have to strive hard for success, ठीक है। हलवा नहीं है कि मम्मी बोलेगी बेटा चलो हलवा खा लो और अब तुम उठ के खा लोगे, ठीक है। You need to work hard. Situation circumstances ऐसी होती है जीवन में, जीवन का पार्ट है, लाइफ इज अनप्रेडिक्टेबल, तो ऐसी चीजें आती रहेंगी, आपको कांस्टेंट रहना अपने अपने एफर्ट में।